नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं MPPSC 2019 की एक्सेप्टेड कट ऑफ, यानी कि जो आंसर की, जो ऑफिशियली आंसर की आ चुकी है, उसके बाद में कट ऑफ कितनी रहने वाली है उसके बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये जो कट ऑफ मैंने तैयार की है दोस्तों, ये बयालीस सौ विद्यार्थियों के सर्वे के बाद मैंने ये कट ऑफ तैयार की है। और मेरे यूट्यूब के ऊपर एक चैनल है, उस चैनल के ऊपर मैंने पोल यानी वोटिंग करवाई थी, उस वोटिंग के आधार पर मैंने ये कट ऑफ तैयार की है दोस्तों। और दोस्तों इसके अलावा हम इस वीडियो में बात करेंगे जो क्वेश्चन डिलीट होने वाले हैं उन क्वेश्चनों के बारे में कि कौन-कौन से क्वेश्चन डिलीट होने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो कट ऑफ रहने वाली है उसकी। तो जनरल में मेन वालों की जो कट ऑफ रहेगी वो 66 से 68 तक रहने वाली है दोस्तों। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि जो कट ऑफ रहने वाली है जनरल मेल की तो वो रहेगी 66 से 68 तक। और जनरल फीमेल यानी जनरल में जो लड़कियां शामिल थी उनकी जो कट ऑफ रहेगी वो 64 से 65 तक रहेगी दोस्तों। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं ओबीसी मेल कैंडिडेटों की, तो उसकी जो कट ऑफ रहेगी वो 62 से 64 तक रहने वाली है दोस्तों। और आगे हम बात करते हैं ओबीसी कैंडिडेट वालों की, तो ओबीसी कैंडिडेट वालों की रहेगी 58 से 60 तक। तो ये कट ऑफ थी जनरल और ओबीसी की। इसके आगे हम बात करेंगे एससी एसटी कैंडिडेटों की। तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो एससी की जो कट ऑफ रहने वाली है तो वो कितनी रहेगी और उसमें फीमेल की कितनी रहेगी दोस्तों। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा स्क्रीन के ऊपर कि एससी मेल वालों की कट ऑफ रहेगी 60 से 62 तक और जो एससी जो फीमेल कैंडिडेट है उनकी रहेगी 56 से 58 तक। तो ये कट ऑफ रहने वाली है। इसके अलावा हम बात करेंगे एसटी कैंडिडेटों की, और मैं आपको बता दूं इसके अलावा जो क्वेश्चन डिलीट होने वाले हैं तो दोस्तों तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो डिलीट हो सकते हैं। अभी तक उनके ऊपर ऐसी कोई वो नहीं आई है कि ये क्वेश्चन डिलीट होंगे। केवल तीन क्वेश्चनों के ऊपर चल रहा है विवाद कि ये तीन क्वेश्चन डिलीट होंगे।
क्योंकि उनके अंदर जो आंसर थे वो ऑप्शन के किसी क्वेश्चन के दो सही थे तो किसी के तीन सही थे। तो इसी के चक्कर में ये तीन क्वेश्चन डिलीट होने वाले हैं दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि जो विद्यार्थी इसकी जो मैन की तैयारी कर रहा है तो ये स्कोर कार्ड अगर वो प्राप्त कर लेता है तो वो मैन की तैयारी में लगा रहा है। मैं यही आशा करूँगा कि उसका सिलेक्शन ज़रूर होगा दोस्तों, और जो कट ऑफ़ रहेगी प्री की वो यही रहने वाली है दोस्तों। अगर आप इसके आसपास हो तो मैन की तैयारी करना शुरू कर दो, क्योंकि इसमें ज़्यादा समय नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा आपको तीन माह का समय मिल जाएगा, इससे ज़्यादा आपको समय नहीं मिलेगा दोस्तों। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप मैन की तैयारी में जुट जाए, अगर ये स्कोर कार्ड आप प्राप्त कर रहे हो तो, क्योंकि बाद में समय नहीं मिल पाएगा। ये समय काफ़ी महत्वपूर्ण है अभी, और इस समय के बाद में आपको टाइम नहीं दिया जाएगा। और ये जो एसटी की मेल वालों की जो कट ऑफ़ रहेगी वो 56 से 58 तक रहने वाली है, और जो एसटी फीमेल वाले कैंडिडेट है उनकी रहेगी 52 से 54। ये कट ऑफ़ काफ़ी कम है दोस्तों। एसटी एससी वालों की कट ऑफ़ तो कम ही है दोस्तों, और विभिन्न एग्जामों में भी इनकी कट ऑफ़ काफ़ी कम रहती है, क्योंकि इनको आरक्षण के आधार पर ये कट ऑफ़ तैयार की जाती है। तो दोस्तों जनरल वालों की, ओबीसी की, एससी एसटी की सभी की मैंने कट ऑफ़ आपको दिखा दी है दोस्तों। तो दोस्तों अगर ये स्कोर कार्ड आप प्राप्त करते हो तो आपको सेफ स्कोर के अंदर माना जाएगा, आपको कोई भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ जो डिलीट क्वेश्चन थे वो तीन क्वेश्चनों के ऊपर विवाद है। अगर वो डिलीट होंगे तो हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड कर देंगे और आप तक सूचना पहुंचाएंगे दोस्तों। इसके अलावा मेरे व्हाट्सअप नंबर है double seven four zero double nine three six three seven के ऊपर आप मुझे इस भर्ती के संबंधित कुछ भी समस्या हो तो कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर उसका समाधान करेंगे या फिर व्हाट्सएप के ऊपर आपको जवाब रिप्लाई कर देंगे दोस्तों। तो दोस्तों इसके अलावा और भी कुछ भी इस भर्ती के संबंध में हमें जानकारी मिलेगी तो हम वीडियो अपलोड कर देंगे दोस्तों। अभी तक तो हमें ये कट ऑफ की जो सूचनाएं मिल रही है एवरेज के आधार पर, तो हमने ये सूचनाएं तैयार की है और एवरेज तैयार किया है दोस्तों, और ये आपके लिए सेफ स्कोर है। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।